नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली के करतार नगर इलाके में शनिवार को तीसरी सनातन धर्म संसद का आयोजन हुआ। इसमें द्वारका पीठ के शंकराचार्य सदानंद सरस्वती समेत देश के प्रमुख 50-60 संत, साध्वी, कथावाचक शामिल हुए। 1000 से ज्यादा लोग इस कार्यक्रम में पहुंचे। संसद का आयोजन कराने वाले कथावाचक देवकी नंदन ने वक्फ बोर्ड की तरह ही सनातन बोर्ड बनाने की मांग की। हमें नहीं भूलना चाहिए कि आंध्र प्रदेश में तिरुपति बालाजी मंदिर के प्रसादम में चर्बी मिलाकर हमें खिलाई गई। उन्होंने चौथी धर्म संसद अगले साल प्रयागराज में होने जा रहे कुंभ मेले में रखने की बात कही। शंकराचार्य सरस्वती ने कहा, सनातन धर्म वाला ही भारत देश का मूल निवासी है। सभी को रहने का अधिकार है, वो अलग बात है, लेकिन हमारे ऊपर आक्रमण करने का अधिकार किसी को नहीं है। कुबेरेश्वर धाम के पंडित प्रदीप मिश्रा ने कहा कि आपके घर में जितने सदस्य रहते हैं सभी के पास शस्त्र और शास्त्र दोनों हो। हमारे देवता बिना शस्त्र के नहीं चलते, इसलिए आप हमारे शस्त्र और शास्त्रों का साथ बनाकर चलें।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।